स्वामी नारायन संप्रदाय के सम्मंद में आप लोगों ने जो पुरिश्म किया है उसके लिए समाधान का प्रयास किया जा रहा है कहां कहां किन किन बातों पर समाधान होना चाहिए इसके लिए हमारे पूर्य गुजरात के संथ महामंडलेश्वर आचारी महामंडलेश्वर और छोटे बड़े सभी मठों आस्रमों के जुनागर्ड हित्यादी के सभी संत मंत विचार करने में लगे हुए हैं जगे जगे बैठते हो रही है सीधी बात यह है इसमें कि जिस कारण से दुवाद पैदा हुआ है उस कारण को ही निष्ट करना चाहिए कारण गुना तो कारी ठता नथी पर तेक कारी ना पाथन कारी हो अच्छे तो कारण को ही अभी हंदूर कर दें तो अपने आप समाधान हो जाएगा कारी क्या हो रहा है इनका नूर्तियों को हनमान जी को दास कह दिया महादेव को पटक दिया हमारे स्वामी नारायन महाराज ने अनमती मांगी उन्होंने उन्होंने भोजन कराया उनको इस तरह की बातों से फिर यह कह देना कि यह सब डेदब ध्यास जी ने लिखा है इसकंद पुरान में लिखा है तो डेदब ध्यास जी के किस पुरान में स्वामी नाराण सब्द का प्रयोग है यह हम जानना चाहेंगे कहीं नहीं मिलेगा भगलर की शर्षिवती की क्रिपासे समस्थ पुरानों का अबलोकन किया गया है कहीं ऐसा प्राप्त नहीं होता जिस इसकंद पराण की बात ये सब कर रहे हैं वो इसकंद पराण आपके सामने हैं बोखिए सामने रखे उनका भी चित्र ले लीजिएगा कहीं भी आप निकाल के बता दीजिए बाद में अगर किसमें जेड़ दिया या घटा दिया पर चिप्ट कर दिया उसमें तो वो अलग बात है उसकी वाइंडिंग खोल करके उसमें यड़ा है लेकिन हमारे पुष्टकालाई इतने मजबूत है हजारों साल से सेक्डों साल से अपने गुजरात में ही बड़ादा में जो MS विश्विद्याला है इन्वर्सिटी है बहुत बड़ी लाबरी है सौसा बेदो से साल पराने गरंथ है हमें पांडी लिपिया है हमारे यहां दारका में भी दारका धूस अकेडमी है तो ऐसी बात नहीं बोलना चाहिए जिस सब्ड का कोई अर्थ ना हो उसका प्रियोग नहीं करना चाहिए तो समाधान हो जाए बहुत अच्छा संदेश होगा ये कि उन नूर्तियों को जिनके प्रुपी आपत्ति है उनको दूर कर लिया जाए जिन गृंथों में इनोंने अपना इतिहास जोड दिया है उसको अलग कर दिया जाए और आगे ऐसा ना हो इसके लिए कोई अस्वासन इस्थाई आस्वासन प्राप्त हो कि आगे इनकी भी पांच-छे ब्रांचे है पांच-छे साखाएं है तो सबके साथ समनबे बैठा करके कोई ऐसा नगड़ा लेना चाहिए ताकि आगे ऐसा ना हो वो अपनी उपासना अपनी पद्बती के अंशार करें डाई से तीन से साल से कर रहे हैं कहां किसी ने आपत्ती की लेकिन किसी देवी देवता का अपमान करके आप अपने शंपरदाई की इन्मती नहीं कर सकते यह अच्छी बात नहीं है